आज की मुख्य हेडलाइन तेज रफ्तर बाइक ने पहले जा रहे युवक को टक्कर मारी युवक की मौकव पर हुई मौत बाइक सवार बदमाश नमक वेवसाई का गल्ला लूट कर हुए फरार पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर शुरू की जाच परता युवक ने फांसी लगा कर किया आत्मत्या मौत्ताक पर था करच का दबाओ जाडोली फुट ओवर बिच पर मिला शौव नहीं हुई शौव की पहचान आईए चलते हैं मुख्य समाचरू की तरह विस्तरा से कठूमर के ग्राम पंचाद बेरका में मुख्य अतिती विधायक रमेश की ची ने नाव निर्वित उपस्वास्त के अंदर भावन की शिला पट्टिका से लाल कपड़ा अटा का लोकारपन किया कारेकर्म के अतिक्षता सरपंच कल्लू राम चौधरी ने की इस मौके पर मुख्य अतिती विधायक रमेश की ची ने बेरका के हनुमाजन नंदिर में शेखपुरा तक सड़क बनवाने की गोशना की उन्होंने ERCP योजना के तहट पेजर लानी की भी बात कही इस अउसर पर जमीन दान देने वाले भामाशा विजिंदर सिंजांगिड का संबान किया गया इस दोरान ग्रामिणों ने विधायक रमेश कीची का जोड़दा स्वागत अभी नंदन किया इस मौके पर पूर प्रधान संजय कीची, मंडाल दक्ष, सुनिल बजाज, BCMO, डॉक्टर रवीराज, सरपंच, मोहन गुड़्डू, शर्मा, सुकेश गूजर, हावीड मुख्यमंतरी बजलाल शर्मा ने एक देवसीय मुख्यमंतरी रोजगार रुजगार रुस्ताव दोज़ार चौबिस के तहत वर्चौल रूप से प्रदेश के 20,009 नुक्त कार्मियों को नुक्ती पत्र वेलकम किट प्रदान किये, उन्होंने नुक्त कार्मिकों से नुक्त कार्मिकों को नुक्ती पत्र वेलकम पत्र सौपे। CMRS में आपको मिलेगी स्टेबल और एक्स्पीरियंस प्रकल्टी आपके बच्चे की दहतर बढ़ाई के लिए, जिन में CP गुपता सर, SS राफोर सर, राजीव बंसल सर, विकास चतुरवेदी सर और प्रमोद गुपता सर CMRS, JLG Square, Apposit Harish Hospital, Near Jail Circle, Alvar For more information, contact us 7014392684 on 9828115191 Break के बाद मैं आपका अपने हादिक स्वागत करता हूँ, चलते हैं अन्ने का अपरो के तरह RSRDC विभाग द्वारा किशंगर छेतर के पापड़ी मोड से मुबारिकपूर बीजुआ अलावडा गोविंदगर होते हुए भरतपूर सीमा के सैमला गाओं तक 66.5 किलोमेटर लंबा, 66.5 करोड की लागत से सडक मार्क बनवाया जा रहा है जिसमें मानकी गाओं के आबादी छेतर में बनाई जा रही, सिमेंटेट सडक में बनने के साथ ही दरार आने लग गई है इस बारे में ग्रामिनों ने मीडिया को दरार दिखाते हुए विरोध प्रजर्शन किया और बताया कि सिमेंटेट सडक में ठेकेदार द्वारा लापरवाई से गटिया सामागरी का उप्योग किया जा रहा है ग्राम के बाहर सिमेंटे डोड के एक तरफ के हिस्से में चोनल सही तरीके से ना लगाने के करण एक तरफ की नीचे से करीब सो फूट सड़क खोकली बनाई गई है और वहाँ भी सड़क में दरारे पड़ गई है ग्रामीनों दोरा एक सप्ता पूर ही ग्रोध प्रजेशन किया गया मीडिय कर्मियों दोरा इस बारे में प्रिबाग के साय कविंता आर के अरोडा को अवगत कराया गया तो उन्हेंने का कि गर्मी के करण तापान अधिक होने से दरादे आ गई है और खोकली सडक बनाने के बारे में कहा कि मैं स्वयम मौके पर पहुँचकर देखकर ही बता पाऊंगा लेकिन एक सप्ता भी जन के बाद विसाय कविंता ने मौके पहुँचकर निरिशन भी नहीं किया जबकि एक सप्ता से तापान वे 10 से 15 डिगरी तक कमी आ चुकी है नियम अनुसार बन रहे स्टेट रोड की सडक में कनिस्ट अभियंता को नियमित मौके पर मौके पर मौझूद रहे उपियों में लाही जने वाली सामगरी का अवलोगन करना चाहिए कि निर्धारित मातर में उपर ली जा रही है या नहीं जबकि ग्रामिनों के अनुसार आवादी छेतर में बने इंटर लॉकिंग सडकों की इटे हटा वहीं किसे सीमेंटेड सडक बनाई जा रही है जिससे सडक करीब आदा फूट उंची हो रही है और पुराने बने हुए मकान नीचे होने लग गए है दूसरा दिकारी कभी मौके पर आते ही नहीं केवल ठेकेदार के शमी की सारे कारिया करते नजर आते हैं ग्रामिनों ने बताया कि इस बारे में मुक्यमंतरी रहिस्तान सरकार को पत्र बेज कर जाज कराने की मांग की गई है इस बारे में विभागिया शाक्षी अधियानता मनोज मातों से बात की तो उन्होंने बताया कि मेरे संग्यान में आया है मैं जाज करवाता हूं विरोध प्रदेशन करने के दोरान तिलक सिंग, सोराब, ओम्प्रकाश, सोन सिंग, प्रकाश मिगवाल, शोन सिंग, मेगवाल, मनीश राजपुत सहीत अने ग्रामिन मौजूद रहे अलवर शहर की अलकापुरी कॉलोनी के पास नाला गंधी से लबाला भरा हुआ है बरसात होने का साथ ही नाले का पानी सड़क पर बहने लगा लेकिन नगर निगम का इस तरफ ध्यान नहीं है नगर निगम अयुक्त बजरंग सिंग शहर की सफाई करने में ऐसे मर्थ होते दिखाई दे रहे हैं सिंग एक तरफ तो शहर की सफाई करने का दावा करते हैं लेकिन इस्तिती बत से बत्तर होती जा रही है सरस्बूत संचलाक सुशिल सेनी ने बताया कि आरार कॉले सरकिल के पास नाले की दिवा टूटी हुई है गंदगी अधिक होने की वज़े से नाले का पानी रोड़ पर आ रहा है कई बार नगर निगम को सुचन देने के बाद भी यहाँ पर कोई सफाई नहीं कराई गई है नगर निगम के करमचारी अवश्या है और नामातर की गंदगी निकाल का चले गए इस गंदे पानी की वज़े से कोई ग्राग भी नहीं आ रहे है बारिश बंद होने होते हुए छे गंटे पूर्ण हो गए लेकिन नाला अभी तक भरा हुआ है एक तरफ तो नाला पानी से भरा हुआ है दूसी तरफ खाली है बीच में गंदी रुखने से पानी आगे नहीं जा पा रहा है तोड़ा सा कूड़ा निकाड़ के चली गए वो फूरी सपाई नहीं नहीं वो देख लो आपके सामने दिख रहा है बार जे निकल रहा है पानी अब साब वो क्या कहते हैं साब अब तो आपके सामने है जो भी है मेरा नाम शुशील गुमार साहली राजके राजी उगांदी सामने चिकसाले में पुराने इमर्जेंसी विभाग में आयरुवेदिक विभाग, होमपेतिक विभाग, युनानी विभाग जल शिफ्ट की जाएगी प्रवो चिकसा अदिकारे सुनल चोहन ने बताया कि पुराने आपात काले इन विभाग में बेस्मेंट में संचलित आयरुवेदिक विभाग, होमपेतिक विभाग, युनानी विभाग को कुछ समय के लिए पुरानी इमर्जेंसी में शिफ्ट किया जाएगा चिकसा की पहली मंजिल पर नेतर विभाग, दंत विभाग, एंटी विभाग जैसे कई विभाग हैं जहां चटों में सीलन, वैसीवरेज की दिक्कत और चटों से पानी का टपकना इसके अलावा चट कराब होने करण रिपेरिंग का कार्य करवाय जाएगा इस वज़े से इन विभागों को बेस्मेंट में शिफ्ट किया जाएगा और बेस्मेंट वाले विभाग को पुराने आपत काले इन विभाग में शिफ्ट किया जाएगा रेपेरिंग का कारे संपूर्ण होने के बाद विभागों को अपने अपने स्थान पर पुन्हें शिफ्ट कर दिया जाएगा पुरानी एमर्जेंसी विभाग के अंदर बेस्मेंट के अंदर चलने वाले आयरुवेद, अमविपातिक और युरानी डिपार्टमेंट को कुछ दुनों के लिए शिफ्ट किया जा रहा है क्योंकि फर्स्ट फ्लॉर की उपर जो डेंटल, आई, एंटी है कई डिपार्टमेंट से जहां पर सीपेज की समस्या है लिकेज पानी टपकता है और चट भी खराब है तो उसकी रिपेरिंग के चलते उतको नीचे शिफ्ट किया जाएगा बेस्मेंट में शिफ्ट किया ज जगाया है और जो गैलरी थी उसको एक कमरा बना दिया गया है बाकी सब एजिटीज है और अपने-पने भाग, अपने-पना समान, अपने-पनी जगह पर शिफ्ट कर लेंगे और जब रिपेर हो जाएगी उसके बाद वो आपस से अपने-पने जगह पर पहुंच जाएग और उसके बाद जो है फॉल अप लगता है कि जैसे कुछ बच्चे जो इस्थल पर नहीं आपाते हैं, जो भी इस्थल जहाँ पर पोल्यो पिलाई जाएगी वहां नहीं आपाते हैं तो अगले दिन, अगले दो दिन तक उनके घरों पर जाकर उनको बच्चों को पोल्यो की आयोजन किया गया रात्री चोपल के दौरन पानी बिजली अतिक्रमन सहीत 15 परीवेदनाएं ग्रामिनों ने दी जिस पर संबंदित विभाग के अधिकारियों को सभी समस्याओं का निश्तारण करने के निदेश दिये गया इस मौके पर तैसिलदार आरके यादव ब्लॉक श परोड़ छेतर के बेरापुर की धाड़ी निवासी ब्रद मदनलाल सहनी एक पैर से दिव्यांग है जिससे चलने फिरने में काफी समस्या आ रही है दिव्यांग मदनलाल ने संस्ता जिला अध्यक्ष शिवकोमार को अपनी पीड़ा बताई और विलचेर की जरुरत के बार राकेश शर्मा प्रशान शर्मा जीवन सिंग पूरा मौजूद रहे आईए एक चोटा से ब्रेक का समय हो चला है मिलते हैं कोछी समय वश्चाथ तेज दिमाग पैनी नसर और निर्ने लेने की ख्षमता आपको बनाती है देश का स्वर्णिम भविश्य नरेंद्र तिवाडी IAS Academy जो की है सभी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए सर्वश्रेश्ट संस्ता जहां का उन्नत माहौल और सही मार्क दर्शन आपको RAS, IAS, शिक्षक, रीट, SAC, रेलवे, दिल्ली पुलिस, राजस्थान पुलिस, SI, पत्वारी, STC और B8 जैसी प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता का रास्ता दिखाएगा अलवर की सर्वश्रेश्ट प्रतियोगी संस्ता, नरेंद्र तिवाडी IAS Academy, रेलवे स्टेशन के पास, लिटल बर्द स्कूल के पीछे, नहरुनगर, अलवर ब्रेक के बाद मैं आपका पुने हाटिक स्वागत करता हूँ, चलते हैं अन्नेक हपरों कितरा अलवर शहर के इसकीम तीन बसंत बिहर में बाके बिहरी का उस्वा मनाया गया, गिर्राज गुत्ता ने बताया कि मंदिर पर इस सर में 29 जून को हर साल की भाती इस साल भी बाके बिहरी जी का उस्वा मनाया गया, इसमें फूलो का शंगार, बजन कीरतन किया, इस दोरान शा जिसमें फूलों का सिंगार अपने विंदामन से मत्रविंदामन से हमारी पार्टी आती है जो फूलों का बंगला बनाती है और बहुत बढ़िया सिंगार ठाकुजी करते हैं यह हर वार्ष यून को विदीबत तरीके से मन दन से सारे कोलोंी वासी और हमारे और भी जो सहर के हैं सबी अगंतु मोदे सब आते हैं और उसमें भगवान का जनुँस्तीं मनाक्य के काटा जाता है चे काटने के बाद प्रशाद वित्रन होता है और कभी हम प्रोग्राम बंडारे का भी कभी जादा भी लोग हो जाते हैं तो यह विदीपत तरीके से बढ़िया तरीके से मन से सभी लोग पूरे कॉलोनी वासी और जिसमें महिलाएं जैन सब लोग मिलकर के फूब हरसो लास से ठाकूर जी का वार्शी उस्तव मनाते हैं यह हमारा हर साल का गुनत्ती जून का प्रो उससे भी ज्यादा उससाइद होकर के सारे लोग अलाव यह समझते हैं कि घर से भी ज्यादा अच्छा प्रोग्राम हम ठाकूर जी का मना है त्राकूर बागे वारे जीन का वार्शी होता है 29 जून हो इस वर्षी बड़ी दूधाव से मनाया जा रहा है को लोग वारे वह आरहे हैं बड़े आनंद ले रहे हैं पूल बंगना जाकी विशेष यहां का आकर्षन है जो हर्वर्ष होती है मत्राबंधावन से यहां कहला राजगर पंच्छा समीति छेत्र के गाओं सकट में नदी किनारे इस्थित श्री रामेश्वर धाम वीर हनुमांजी मंदिर में शनीवर को जै हनुमांज जै उप्योगी सेवा संस्तान ट्रस्ट सकट के तत्वधान में शद्धावलों ने सामोग रूप से वैदिक मंत्रो चारण के साथ बगवान शिव का महारुद्र अबिशेक कर मंदिर में हमन यग का कारिक्रम आयोध किया मंदिर के महंत रमा कांद ने बताया कि रामेश्वर धाम वीर हनुमान मंदिर में जै हनुमान जै उप्योगी सेवा संस्तान ट्रस्ट सकट के तत्वधान में गत नो महीने से चल रहे संगीत मई उपखंड रामचरित मानस के पाठो का अब तक 308 पाठ पून हो जाने के महारुद्राबिशेक वे हमन यग का सामोई कारेकरम आयुद किया गया उन्होंने बताया कि महारुद्राबिशेक वे हमन यग कारेकरम पंडित मनोहलाल के दौरा विदिवत विदिक मंतर रुच्छाण के साथ संपन करवाया गया इस मौके पर शद्धालों ने हवन यग में शुद गाय के घी एम हवन सागरी के आहुती डाल कर भगवान से छेत्र की खुशाली वे सुख सम्रदी की काम नखी इस मौके पर मंदिर में विराजित जिला कलेक्टर खैटल तिजारा की अध्रक्षा में जिला स्वास समित्ती की बैठा कायुजित की गई जिसमें स्वास सम्मंदी समस्वी भागे कारेक्रमों एम गती विदियों की समिक्षा की गई अध्रक्षे दोरा चलाय गए नवाचार कारेक्रम मिश्न आकाश कारेकरम के अंतरगत चिन्नित अनिमिक गर्मती महिलाएं एंग कुपोशित एंग अती कुपोशित बच्चों को फॉल अप रिपोर्ट के उन पर संतुस जाहिर की आयुश्मान काड के ओनलाइन वित्रंग में ब्लॉक के शंगणबास M13 को विशे सुधार के निदेश्ट दिये गए साथी समस्खंडो को आयुश्मान योजना के तहट EKYC शत प्रतिशत पूर्ण करने के निदेश्ट प्रदन किये गए अद्ध्ष द्वारा TB मुक्त कारेकरम के तहट आगामी तीन महा में जिले के समस्खंडो को तीन-तीन ग्राम पंचयत TB मुक्त करने का लक्षर जारी किया गया भिवाडी किर्किट ग्राउंड पर एक मैच हुआ जिसका पहला भिवाडी पैंथर और IHI मेंगनेसिटा वारियोस के बीच हुआ RSI मेंगनेसिटा वारियोस ने टॉस जीता और पहले फिल्डिंग करने का निदे लिया भिवाडी किर्केट ग्राउंड के संचालक हर्ष शर्मा ने बताया कि भिवाडी पैंथर ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 8 फिकेट खोकर 189 रन बनाए जिसमें भिवाडी पैंथर के केप्टेन डॉक्टर जतिन ने 41 रन 31 बॉल में नितिन भाटिया ने 33 रन 17 बॉ ने 4 ओवर में 49 अंदे कर दो विकेट लिए वहीं दूसी पारी में आरचाई मैगनेशिटा वार्योस के कैप्टेन प्रदी प्राठोर ने 67 रन 43 बॉलों में बनाए आर सुधीर सिंग ने 88 रन 42 बॉलों में बनाए मैच का टरनिंग पॉइंट अजीस सिंग के ओवर में प्र आरचाई मेंगनेशिटा वार्योस और 20 ओवर में साथ विकेट खोकर 178 रन बना पाए अंत में इस रीज के विजयता भिवाडी पैंथर रही जिसे बीसी जी ग्राउंड की तरफ से विनर ट्रॉफी दी गई इस मैच के मैन आफ दा मैच पोरा सिंग रहे जिनें आवार्ड देका संभानित किया इस मैच के दोरान एमपायर शकील खान, संदीब चौधरी, कपिल चौधरी, जितंदर चोहान, राज सिना, तरुन शर्मा, बुद्धराम, सुभाश यादव, हेमंध, जागीद, देवि सहनी श्री कांदूबे उपस्तित रहे वन एम परेवान मंत्री संजे शर्मा के अभियान एक पौधा प्रती दिन के तहट समस छातर शक्ती के साथ बीश्रिम गर्मी को देखते हुए 18,000 पौधार उपन करने का संकल्प लिया गया चातर अभिशेक जायसवाल ने बताया कि जिसकी शुरुवात राजश्रीक महाविद्दयले की सरसोती वाटिका से की गई सभी सात्यों के सहयोग से वाटिका को गोध लिया गया जिसके अंतरकत वाटिका में होने वाले विभिन कार्य टीम द्वारा किये जाएंगे वे अलवर जिले को हम हरा बरा करने साथ ही पेड़ लगाने का योगां को संदेश दिया तिजारा चित्र में पंचार समिती वे नगर परिशद में आधार सेंटर का ओचक निरिक्षण किया आधार संचाला को द्वारा फजी दस्तावेज गलत बायोबेटरिक अधिक शुल्क वश्चूलना आधी एनिमित्ताओं की रोख्था में तू निरिक्षण किया स्दियम ने उपस्तित ग्रहांकों से कार्य एमरेट से सम्मदित जान करे लिए आधार सेंटर पर किसी प्रकार की एनिमित्ता नहीं पाई गई लेकिन आगामी समय में किसी प्रकार की एनिमित्ता और शिकायद मिलेपर कारयवई करने हेत्व निरिक्षण किये गई बारत विकास परिशत शाखा भिवाडी रायस्तान उत्रपूरु द्वारा भारत विकास परिशत के संस्ताप्राग डाक्टा सूरज प्रकाश जी जैनती का समारो अयुद किया गया हरी रायम शर्मा संदक्षक भारत विकास परिशत वर्लिस्ट सदस्य ओपी अगरवाल सी राकेश उप्ता छेत्री वित सच्यू अध्यक्ष राकेश सोनी हैं मुक्त वक्ता रंजन अगरवाल दोरा दीप प्रजलन के पस्चात बन्ने मातरम का गयन करके कारेक्राम का प्रकाश तुम्हें नमन, कविता का वाचन करके सभी को भाव विभोर कर दिया। सी राकेश गुत्ता ने परिशत की मूल अधारणा के विशे में जानकारी दी। कारेक्राम का संयोजन पूर अध्यक्ष ब्रजमोहन अगरवाल ने किया। सची औ सुनिता यादों ने सभी का धन्यवाद व्यापन किया। सब्सक्राइब के तेह चरणबद तरीके से प्रात्मिक तैकर प्रात्मिक करक्षा के बच्चों के लिए इंग्लिश इस्पोकन वे कठिन विश्यों की अत्रित करक्षा लगानें जिन विद्यालों में कंप्यूटर लेब बनीवाई हुई है। उन सबी में वाई फई लगवानें विद्यालों को कंप्यूटर की बेसिंग नॉलेज दी जावे। उन्होंने कहा कि विद्यालों में स्मार्ट बोर्ड वे इकलास को भी बढ़ावा दें। अलवाट सरस डेरी में अब तक की सबसे बड़ी हेरा फेरी पकड़ी गई। यह हेरा फेरी कब से चल रही थी यह किसी को ग्यान नहीं। लेकिन यह सही है कि डेरी करमचवरियों की टेंकर मालिकों से मिली भगत कर डेरी को प्रति दिन लाखों का नुक्सान दिया जा रहा था। यह कैसे संबाव है कि डेरी के भीतर ही लगे धर्मकाटे को कोई अंजान व्यक्ति चिप लगा कर रिमोट से कंट्रोल कर ले। शिकायत मिलने पर डेरी M.D. ने बहरोड रूट से आने वाले एक टेंकर को पकड़ा, जिसका वजन बाहर काटे पर कराया, तो चुकाने वाला खुला से हुआ, उसी टेंकर को पहले डेरी का प्लांट पर काटे से तोला गया, तो 460 लीटर दूद जादा मिला, बाद में पता तुलाइक में 460 लीटर बढ़ा दी, यानि काटे पर इतना बड़ा खेल होता था, कि टेंकर का दूद बढ़ा कर एक बार में ही सरकार को करीब 25,000 रुपा का चूना लगाते थे, इस तरह दिन में 10 से 12 टेंकर बढ़े आते हैं, यदि ये खेल सब टेंकरों होता है, तो रो यह सब देख लिया, तब पता लगा, यह बड़ी गड़बड़ी है, इस मामले को बहुत गमीरदा से लिया है, पुलिस को रिपोर्ट दे कर मामला दर्ज करा रहे हैं, दोश्यों को चिन्नित करने के प्रयास हैं, यह पता लगा कर रहे हैं, कि कितने टेंकरों में गड़ब इसके लिए एक्सपर्टीम का सारा लिये जाएगा चैनल दोबर अगा उसके बार अन्तरा कितना नकर याया है जो हमने ट्रहसी ज्याज दिए हैं एक ट्रहलोग फ़ी। दोद को बरा हुआ था था हूं दूद कर दूद का अधार हुआ जाया जाएगा। तोनों ने कल के आने के लिए अन्वीरता बजाई कि एमाधी तुम सब्जागे जाचो कुलिया। मैंने फिर मेल करवा दिया। मैंने रिटन में अपने पास वो रहेगा कि हमने मेल किया है। मैंने वहेगा जाए ठाफ, में थेल्जागे पुराण के लिए थेख लेगां लिए कुछ तार्रावार हुआ है हुआ है तो जाए तर्माद कार दो था जा देखता नर्जाद काल दोखंगा है। मैंने और सब्स्क्राण के लिए गट जाए हुआ है। स्म्धित के खिलाब कारवाहिकर है जो भी इसके अंदर इनोल है उसको भी बिलकुल ने बखसे हूं तो दूद की मात्रा कम हो रही थी जादा हो रही थी देड़ ली बढ़ता था बढ़ रहा था बढ़ था जो अज़न और बढ़ किसके खातेम रहा था पर यह तो जो भी आ सब का बढ़ रहा था जितने इंडर निटा लेकिस के इंदर बढ़ा है जोबिस टेंकर आते हैं पर जिसका चाय उसका करता था अभु कर कों रहा था यह आरे संग्यान में है लेकिन उसकी वीडियो क्लिक निकलवा रहे जो यह करता था यह कंड्रोले अधी पर आ झालीज और उन्होंद करो रही है तो मैं इनका इसको पता करो जो ठैंक कर वेकर हुआ था पुलिस पर देखेगी और सबके बयान देगी कहा हो रहा है किस ने किया रिपोर्ट के खिलाब देगे यह पूंचाना चाहरे है आप प्राणबिक तोर पे कौन दो सी लग रहा है वहाँ जो काम कर रहे हैं जो कांटे को टेकल कर रहे हैं वह तो सारा आजाएगा जब पुलिस के अंदर एफ आईयर होगी पुलिस अपना अपने उसुनों से जिस्ते आप से पकड़ेगी वह सब पकड़ेगी आप क्या लग यह सकाएथ किस ने दिया आपको चेर्में मेरे कल संग्यार में डाली थी कि ऐसे हो रहा है कि जैर्में नहीं डिया और च्शे applies death ten जाला के सफाई का कारिय किया गया Hai नगरपरिशत के आयूद डिकारी spec-टर में नालों कि सफाई का अॉप खंड को अठीकारी सिंझी यूपर्मन ने इूकरें किया अधुक्रम सर्गारी को आवश्य कमा अप्रमनभेल शिया अलवर रोड स्थित नालों पर हो रहे इस्थाई अतिक्रमों को हटाया गया है। इसके पश्चात सफाई कारिया प्राइब किया गया। टोल टेक्स सब्जी मंदी के पास पोक लेंड मशीन के द्वारा वाट्शो से जमें गंदे मुख्य नाले की सफाई कारिया प्राइब कराया गया है। हरसोली कस्वे के आर्य समाज मंदीर के पास मुख्य रास्ते के बीजो बीच बना तूटा नाला हास्ते को नौता दे रहा है। इससे लेकर आज इसाई लोगों ने ग्राम पंचायत के प्रती अपना विरोध प्रदरशन कर एतराज जताया। ग्रामेण उमेज सिंग फोजी, रामेश्वर, चेतराम चौधरी, विनोधी गुपता, चेतराम चौधरी, जले सिंग, मुकेश पटवा, वीर सिंग, ओम प्रकाश जोशी, आदी ने बताया कि काफी समय से आर्य समाज के पास मुख्य रास्ते के बीचो बीच नाला तूट अवा है, जिसको लेकर कई बार ग्राम पंचायत वैस्थाई प्रशाशन को आवद कराया गया, मगर आज तक इसे सही नहीं कराया गया, वहीं वहानों की आवज आहीं के चलते नाला तूट तूट कर काभी चोड़ा हो गया है, जिसमें आए दिन दो पईए वहान चालक खा प्रशाशन दे रही नाहीं इस्थानी प्रशाशन जिसे लेकर इस्थानी लोगों ने ग्राम पंचायत के प्रती विरोध प्रश्रशन कर अपना आग प्रोश जताया, वहीं ग्राम इनोंने शीकर ही नाले को दुरुस्त कराया जाने की मांग ग्राम पंचायत प्रशाशन क की है विद्धुद्विवाक से सेवन रिद हुए सावरलाल शर्मा को मुण्डावर ब्रहमन समाज अधक्ष वय जसाई सरपंच पंडित विरेंदर शर्मा ने साफा पैना का सम्मान दिया तो ये थे आज के मुक्के समाचार बहुत चार मिलते हैं अलवर न्यूस चेनल के साथ अब तक के लिए मुझे जादिजी धन्यवाद झाल झाल